राज्य निर्वाचन आयोग ने पंचायत चुनाव में रैली, सभाओं और जुलूसों पर लगाया प्रतिबंध। देश में अब तक ओमिक्रॉन के चार हज़ार चार सौ इकसठ मामलों की पुष्टि। आईसीएमआर ने कहा है कि कोविड रोगियों के संपर्क में आए लोगों को जाँच की जरूरत नहीं। छत्तीसगढ़ में तेज हुआ टीकाकरण अभियान, इसके तहत 18 वर्ष से अधिक उम्र के पैंसठ फीसदी लोगों को लगा टीका। और छत्तीसगढ़ का बदला मौसम, अधिकांश जिलों में बारिश के साथ ओले भी गिरे। नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार, मैं हूँ शुभ्रा भट्टाचार्य। अब समाचार विस्तार से। छत्तीसगढ़ में कोरोना के बढ़ते संक्रमण का असर चुनाव पर भी पड़ गया है। राज्य निर्वाचन आयोग ने यहां हो रहे त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव में रैली, सभाओं और जुलूसों पर प्रतिबंध लगा दिया है। राज्य निर्वाचन आयुक्त ठाकुर राम सिंह ने कहा कि कोविड 19 से सुरक्षा के साथ साथ चुनाव संपन्न कराना आयोग की महत्वपूर्ण जिम्मेदारी है। सभी कलेक्टरों को पंचायत चुनाव के दौरान कोविड 19 से बचाव के लिए सभी आवश्यक उपाय करने के निर्देश पूर्व में जारी किए गए थे। वर्तमान संक्रमण को देखते हुए अतिरिक्त उपाय करना आवश्यक है, इसलिए आयोग द्वारा अलग से निर्देश प्रसारित किए गए हैं। राज्य निर्वाचन आयोग की ओर से जारी नए आदेश के मुताबिक पंचायतों के आम और उपचुनाव में रोड शो, पदयात्रा, साइकिल, बाइक, वाहन रैली, आम सभा, जुलूस रूप में प्रचार को प्रतिबंधित कर दिया गया है। उम्मीदवार डोर टू डोर प्रचार कर सकेंगे। इस दौरान उनके प्रचार दल में अधिकतम चार व्यक्ति ही हो सकते हैं। इसमें प्रत्याशी को भी शामिल माना जाएगा। जिला पंचायत एवं जनपद पंचायत सदस्य निर्वाचन के लिए उम्मीदवार को प्रचार प्रसार करने के लिए केवल एक वाहन की अनुमति दी जा सकेगी। इस वाहन में भी केवल चार व्यक्ति ही हो सकते हैं। खुद उम्मीदवार भी इस चार में शामिल होगा। राज्य में त्रिस्तरीय पंचायतों के आम और उपचुनाव के लिए 20 जनवरी को मतदान होने हैं। देश में अब तक ओमिक्रॉन के चार हज़ार चार सौ इकसठ मामलों की पुष्टि हुई है। इसमें महाराष्ट्र में एक हज़ार दो सौ सैंतालीस, जबकि राजस्थान में छह सौ पैंतालीस, दिल्ली में पाँच सौ चौंसठ और कर्नाटक में चार सौ उन्यासी मामले शामिल हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया कि अब तक ओमिक्रॉन संक्रमित एक हज़ार सात सौ ग्यारह मरीज ठीक हो चुके हैं।
इस बीच भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद ने एक बड़ी घोषणा की है। परिषद ने कहा है कि कोविड रोगियों के संपर्क में आए लोगों को जांच की जरूरत नहीं है जब तक कि वे अधिक उम्र के न हों या अन्य रोगों से ग्रस्त न हों। उन्होंने ये भी कहा है कि खांसी, बुखार, गले में दर्द, स्वाद और गंध की पहचान नहीं कर पाने और सांस लेने में परेशानी तथा सांस की अन्य तकलीफ होने पर कोविड जांच अनिवार्य होगी, जबकि अंतर्राष्ट्रीय यात्रा पर जा रहे व्यक्तियों तथा जलमार्ग और वायुमार्ग से भारत आ रहे यात्रियों की भी कोविड जांच अनिवार्य होगी। भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद ने कहा कि जीनोम सीक्वेंसिंग केवल निगरानी के लिए की जा रही है, उपचार के लिए जीनोम सीक्वेंसिंग आवश्यक नहीं है। इधर छत्तीसगढ़ में भी कोविड संक्रमण के नियंत्रण के लिए सभी जिला कलेक्टरों को नए दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। राज्य शासन द्वारा जिला कलेक्टरों को दिए निर्देश में ये स्पष्ट किया गया है कि जिले में ऐसे विशेष क्षेत्र जहां कोविड संक्रमण चार प्रतिशत या उससे अधिक है, वहां संक्रमण की रोकथाम के लिए उन क्षेत्रों को कैटेगरी ए में रखा जा सकता है। ये भी स्पष्ट किया गया है कि यदि कलेक्टर संपूर्ण जिले को कोविड संक्रमण की कैटेगरी ए में नहीं रखना चाहते हैं तो अपने जिले के ऐसे क्षेत्र जहां संक्रमण दर अधिक है, उन विकास खंडों को कैटेगरी ए में रख सकते हैं। उल्लेखनीय है कि कैटेगरी ए में ऐसे जिलों को रखा गया है जहां कोविड संक्रमण की दर चार प्रतिशत या उससे अधिक है। इन जिलों में रात के समय सभी प्रकार की गैर आर्थिक गतिविधियां रात्रि दस से सुबह छह बजे तक बंद रखे जाने के साथ साथ सभी स्कूल और आंगनबाड़ी केंद्र, लाइब्रेरी, स्विमिंग पूल एवं अन्य सार्वजनिक स्थान बंद रखे जाने के निर्देश दिए गए हैं। इसी तरह जांजगीर चांपा जिले में कोविड की तीसरी लहर की रोकथाम और सुरक्षा के लिए जिले में प्रतिबंधात्मक आदेश लागू किया गया है। इस दौरान जिला मुख्यालय जांजगीर में पुलिस व राजस्व अधिकारियों ने मार्च पास्ट कर प्रतिबंधात्मक आदेश का कड़ाई से पालन करने और कोरोना से सुरक्षा के प्रति जन जागरूकता के लिए फ्लैग मार्च का आयोजन किया। जिले के अतिरिक्त दंडाधिकारी लीना कोसम के नेतृत्व में एएसपी, एसडीएम सहित राजस्व व पुलिस अधिकारियों ने सायरन बजाते हुए पुलिस कंट्रोल रूम से नैला रेलवे स्टेशन, शारदा चौक, जांजगीर बस्ती, केरा रोड में फ्लैग मार्च का आयोजन किया। इस दौरान लोगों को कोरोना से सुरक्षा के लिए जारी गाइडलाइन का पालन करने की अपील की गई। कोरोना से बचाव के लिए छत्तीसगढ़ में टीकाकरण अभियान तेजी से चल रहा है। इसके तहत 18 वर्ष से अधिक आयु वर्ग के पैंसठ प्रतिशत से अधिक लोगों को टीके लगाए जा चुके हैं, जबकि अंठानवे प्रतिशत लोगों को पहला टीका लगाया जा चुका है। इसी तरह 15 से 18 साल के छियालीस फीसदी किशोरों को टीका लगाया जा चुका है। इस अभियान के तहत दुर्ग जिले में स्कूलों में जाकर बच्चों को टीका लगाया जा रहा है। टीकाकरण को लेकर बच्चों में भी खासा उत्साह देखा जा रहा है। बच्चों ने टीकाकरण अभियान की सराहना करते हुए कहा कि टीका लग जाने के बाद वे स्वयं को सुरक्षित महसूस कर रहे हैं।
टीकाकरण हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा है, इसलिए हमें लगवाना चाहिए और मैंने भी लगवाया और बाकी सभी को लगवाना चाहिए। सरकार बहुत अच्छा की कि पहले बड़, सिर्फ बड़े लोगों को लगता था, अब बच्चों को भी लगता है।
और टीकाकरण इसलिए ज़रूरी है कि हमें देश को बचाना है और अपने को भी बचाना है, इसलिए टीकाकरण लगाना बहुत ज़रूरी है। आज मेरा पहला डोज लग रहा है, आप भी लगाइए पहला डोज और देश को सुरक्षित रखिए।
मेरा फर्स्ट डोज लगा है तो मैं यही कहना चाहती हूँ सब लोग डोज लगवाइए, मास्क कंपलसरी रखिए और डिस्टेंस बनाए रखें। और लोग का कहना है कि दोनों डोज कंप्लीट हो चुके हैं तो मास्क ना लगाए, ऐसे ही घूम रहे हैं लोग। तो मैं कह रही हूँ कि मास्क लगाइए, दोनों से कंप्लीट है फिर भी मास्क लगा के रखिए और डिस्टेंस बरकरार रखिए।
उल्लेखनीय है कि छत्तीसगढ़ के मुंगेली, धमतरी, राजनांदगांव, बेमेतरा, महासमुंद, बालोद, कांकेर, दुर्ग और गरियाबंद जिले में इस आयु वर्ग के लिए निर्धारित लक्ष्य के आधे से ज्यादा किशोरों ने कोरोना से बचाव का पहला टीका लगवा लिया है। इसी तरह राष्ट्रव्यापी टीकाकरण अभियान के तहत अब तक देश में एक सौ बावन करोड़ नवासी लाख टीके लगाए जा चुके हैं। इस तरह देश में 60 प्रतिशत से ज्यादा लोगों को वैक्सीन की दोनों डोज लगाई जा चुकी है। देश में सोमवार से बूस्टर डोज लगाने का काम भी शुरू हो गया है। इसके तहत पहले दिन 9 लाख से ज्यादा लोगों को बूस्टर डोज लगाया गया है। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष एवं छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह अपने एक दिवसीय प्रवास पर राजनांदगांव पहुंचे। उन्होंने यहां कोरोना के हालातों का जायजा लिया और स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों की बैठक लेकर समीक्षा की। पूर्व मुख्यमंत्री ने देश प्रदेश सहित राजनांदगांव में बढ़ते कोरोना मामलों को लेकर चिंता जाहिर की। उन्होंने स्वास्थ्य विभाग और प्रशासन द्वारा किए गए इंतजामों पर संतुष्टि जाहिर करते हुए कहा कि कोरोना की तीसरी लहर तेजी से बढ़ रही है, सभी को कोरोना प्रोटोकॉल का पालन करना होगा।
यहाँ के जो गतिविधियाँ चल रही है उसके बारे में जानकारी यहाँ मेडिकल कॉलेज अभी आया हूँ डीन और बाकी वरिष्ठ अधिकारियों के साथ बैठ के। मुझे लगता है कि यहाँ की जो तैयारी फिलहाल जो दिख रही है उसमें पर्याप्त संख्या में बेड भी है, ऑक्सीजन भी है, सिलेंडर भी है और मेडिसिन भी नीचे स्तर में पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध है। और इनकी तैयारी और उसको देखकर आने वाले समय में जो वैक्सीनेशन का प्रोग्राम चलाना है उसमें रफ्तार हो और बूस्टर डोज एबव सिक्सटी और फ्रंटलाइन जो <coughs> वर्कर है उनके लिए भी तैयारियां चल रही हैं।
बैठक के दौरान डॉक्टर रमन सिंह ने जरूरतमंद लोगों की मदद के साथ ही ज्यादा से ज्यादा टेस्ट और सभी को वैक्सीनेशन और बूस्टर डोज लगाने प्रेरित करने की बात कही। छत्तीसगढ़ में नक्सली अब हथियार छोड़कर खुशहाल जीवन व्यतीत करने की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। सरकार की आत्मसमर्पण नीति से प्रभावित होकर बीजापुर में तीन लाख के इनामी माओवादी डिप्टी कमांडर पांडुराम सबलम ने पुलिस के सामने आत्मसमर्पण किया है।
बीजापुर के वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक कमलोचन कश्यप के मार्गदर्शन में जिला एवं सीमावर्ती राज्य तेलंगाना के साथ चलाए जा रहे संयुक्त माओवादी उन्मूलन अभियान के तहत Telangana state committee Jayashankar Bhupalpally Mulugu Warangal Peddapalli division के माओवादी पांडुराम ने पुलिस के समक्ष सरेंडर किया।
जो है बीजापुर पुलिस के समक्ष जो है अपने जो तेलंगाना और छत्तीसगढ़ बॉर्डर में जो है तेलंगाना स्टेट कमेटी का जो वाजिद एलिस का डिप्टी कमांडर पांडुराम सौलम जो रहने वाला जो छत्तीसगढ़ का ही है, ग्राम बेदरे थाना जगरगुंडा जिला सुकमा का है, वो आज सरेंडर किया है।
बताया गया है कि माओवादी पांडु कई बड़ी घटनाओं में शामिल था, जिसके चलते उस पर तीन लाख रुपए का इनाम रखा गया था। समर्पण करने पर माओवादी को प्रोत्साहन राशि के रूप में दस हजार रुपए दिए गए। छत्तीसगढ़ के अधिकांश जिलों में सोमवार रात से ही तेज बारिश हो रही है। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक प्रदेश के उत्तरी भाग में विंड कॉन्फ्रेंस जोन बनने की संभावना है। इसकी वजह से प्रदेश में अगले तीन दिनों तक मौसम में विशेष परिवर्तन होने की संभावना नहीं है। मौसम विज्ञान केंद्र के वैज्ञानिक एचपी चंद्रा ने बताया कि ऊपरी हवा का एक चक्रीय चक्रवाती घेरा उत्तर हरियाणा के ऊपर में स्थित है। यहीं से एक द्रोणिका दक्षिण पूर्व मध्य प्रदेश तक गई है तथा एक द्रोणिका उत्तर अंदरूनी कर्नाटक के उत्तर मध्य महाराष्ट्र तक फैली हुई है। विभाग के मुताबिक हरियाणा से लेकर दक्षिण पूर्व मध्य प्रदेश तक द्रोणिका की मौजूदगी के कारण प्रदेश के मध्य भाग में एक दो स्थानों पर ओले गिरने की भी संभावना है।
ग्यारह जनवरी को प्रदेश के अनेक स्थानों पर हल्की से मध्यम वर्षा होने अथवा गरज चमक के साथ छींटे पड़ने की संभावना है। प्रदेश में कल एक दो स्थानों पर गरज चमक के साथ ओलावृष्टि भी संभावित है। ओलावृष्टि का क्षेत्र मुख्यतः मध्य छत्तीसगढ़ रहने की संभावना है, जिसमें बिलासपुर संभाग के दक्षिणी भाग, दुर्ग संभाग, रायपुर संभाग और बस्तर संभाग के उत्तरी भाग में गिर सकते हैं।
लगातार दो दिनों से मौसम में हुए बदलाव के कारण तापमान में काफी गिरावट दर्ज की गई है। इसके साथ ही दिन भर घना कोहरा छाया हुआ है। केंद्र सरकार इन दिनों आजादी का अमृत महोत्सव मना रही है। 75 सप्ताह तक चलने वाले इस कार्यक्रम के दौरान हम आजादी के जननायकों से नई पीढ़ी को परिचित करा रहे हैं। आजादी के सफर में आज हम बात करेंगे स्वतंत्रता संग्राम सेनानी लाल बहादुर शास्त्री के बारे में।
ये जो स्वराज्य आया है उसे हम मजबूती से अपने पास रखेंगे ताकि कोई दूसरा हमारी तरफ टेढ़ी नजर भी उठाकर देखे तो हम उसका पूरी तरह से मुकाबला कर सकें।
आज की कड़ी में हम स्वतंत्रता सेनानी और देश के दूसरे प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री का स्मरण कर रहे हैं, जिनका निधन 11 जनवरी 1966 को हुआ था। लाल बहादुर शास्त्री पर स्वामी विवेकानंद, महात्मा गांधी और एनी बेसेंट का गहरा प्रभाव था।
वे महात्मा गांधी के मार्गदर्शन में 1920 के दशक में स्वतंत्रता आंदोलन में शामिल हुए थे। 1965 के भारत पाकिस्तान युद्ध के दौरान उन्होंने देश का नेतृत्व किया और भारतीयों को जय जवान जय किसान का नारा दिया।
जय जवान, जय किसान।
लाल बहादुर शास्त्री का जन्म उत्तर प्रदेश में वाराणसी के निकट हुआ था। बचपन से ही अध्ययन में रुचि रखने वाले शास्त्री जी जूतों के बिना कई मील पैदल चलकर बनारस में अपने स्कूल जाते। गर्मियों में धूप से तपती गलियों से भी वो नंगे पांव गुजरते।
उम्र बढ़ने पर स्वतंत्रता आंदोलन में उनकी रुचि भी बढ़ी। मात्र 11 वर्ष की आयु में ही वे महात्मा गांधी से अत्यधिक प्रभावित हुए। जनवरी 1921 में जब लाल बहादुर शास्त्री दसवीं कक्षा में थे और उनकी फाइनल परीक्षा में केवल तीन महीने ही बचे थे, उन्होंने बनारस में महात्मा गांधी और पंडित मदन मोहन मालवीय की जनसभा में भाग लिया।
विद्यार्थियों से सरकारी स्कूल छोड़ने और असहयोग आंदोलन में शामिल होने के महात्मा गांधी के आह्वान से प्रेरित होकर शास्त्री जी ने अगले दिन से ही स्कूल छोड़ दिया और असहयोग आंदोलन से जुड़ गए। बाद में उन्होंने वाराणसी में काशी विद्यापीठ में अध्ययन किया। यहाँ वो महान बौद्धिक जन और राष्ट्रभक्तों के संपर्क में आए।
लाल बहादुर शास्त्री लोक सेवक मंडल से आजीवन सदस्य के रूप में जुड़े। इसे लाला लाजपत राय ने स्थापित किया था। लोक सेवक मंडल के तहत उन्होंने बिहार के मुजफ्फरपुर में महात्मा गांधी के निर्देश पर तथाकथित पिछड़ी जातियों के कल्याण के लिए काम करना शुरू किया। नागरिक अवज्ञा आंदोलन के दौरान लाल बहादुर शास्त्री ने अनेक अभियानों का नेतृत्व किया और सात वर्ष का समय ब्रिटिश सरकार की जेलों में बिताया।
इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।